Welcome to super fast English academy दोस्तों, आपके एग्जाम के लिए बेस्ट मैं आपको एक टॉपिक बताने वाला हूं। देखिएगा, खेलों से संबंधित जितने भी कप और ट्रॉफियां मिलती हैं जितनी भी खेल्स में, तो उनके रिगार्डिंग ये टॉपिक है। इसमें आपको 25 से 30 क्वेश्चन ऐसे मिलने वाले हैं जो कि बार बार रिपीट हुए हैं और इनको आप याद कर लीजिएगा। देखिए, जितने भी ये खेल है ना, उनसे संबंधित कप और ट्रॉफी वाकई में आप जब चेक करेंगे ना, बहुत सारी कप और ट्रॉफी है, लेकिन वो काम की नहीं है। उनको वही याद करना है जो बार बार एग्जाम में रिपीट होती है, मतलब वो इंपॉर्टेंट है तभी रिपीट हो रही है, ठीक है। इनको आप याद कर ही लीजिए। यदि आप सारी ट्रॉफी एंड कप्स को याद नहीं कर सकते तो इनको तो बेसिकली आप याद कर लीजिए, मैं आपको ट्रिक से याद करा दूंगा जितना भी मुझसे हो पाएगा। दोस्तों, जितना आपने प्यार और सपोर्ट किया उस सबके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लेलिस्ट में जाकर के GK MAATER VIDEO के नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें जितने भी वीडियोस हैं आप उन्हें पढ़ लीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम आने वाला है और ये हर एक एग्जाम के लिए बेस्ट वीडियोस हैं। देखिएगा, सबसे पहला एक क्वेश्चन है कि कोपा कप जो है वो किस खेल से संबंधित है? कोपा, तो याद रखना ये हो जाएगा फुटबॉल से। किससे हो जाएगा? फुटबॉल से संबंधित हो जाएगा। आगे एक ये का ये देखो रिपीट हुआ है क्वेश्चन कि सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? कौन सा है? सुदीरमन कप किससे है? ये बैडमिंटन से है। किससे है? ये बैडमिंटन से संबंधित है। आगे देखिएगा, भारत का प्राचीनतम फुटबॉल टूर्नामेंट कौन सा है? तो सबसे जो पुराना है ना वो है आपका डूरंड कप। कौन सा है? सबसे पुराना है डूरंड कप। और ये बेसिकली याद रखना है आपको, जितने भी इंपॉर्टेंट आपको दिए जा रहे हैं ना उन सबको आपको याद करना है। जैसे आपने देखा होगा कि जो डूरंड है ना वो फुटबॉल से संबंधित है, ठीक है। अब एक चीज मैं आपको एक कहानी सी बता रहा हूं, इससे क्या है, पांच छह क्वेश्चन आगे जो आएंगे वो सॉल्व हो जाएंगे कि फुटबॉल। अब एक चीज ऐसे इमेजिनेशन करेगा, एक बोर्ड है और ये रोड पर किनारे पर एक पैम्पलेट काफी लगा हुआ है, होर्डिंग लगी हुई है और इसमें पाकिस्तान के बारे में लिखा हुआ है। जब इसमें पाकिस्तान के बारे में लिखा हुआ है तो हमारे देश के you know खिलाफ इसमें बात लिखी गई है, तो लोगों के अंदर क्या रोब आ जाएगा, मतलब वो ना रॉबर्ट्स, मतलब रॉबर्ट्स कप जो वो इसी से है, फुटबॉल से संबंधित है, ठीक है। तो लोगों के अंदर क्या आ जाएगा, रॉब पेलने लग जाएंगे वो। अब क्या लोगों को डर लगेगा क्योंकि पाकिस्तान ने इस पैम्पलेट के अंदर जो भी बातें लिखी हैं वो भारत के खिलाफ लिखी गई हैं, तो वो लोगों को क्या डर लगने लगेगा कि कहीं अटैक या कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए। अब क्या हो जाएगा इसमें, अब वहां पर लोगों को डर लग रहा है तो अब लोगों से और आपके जो यार दोस्त हैं, जो आपके यार हैं, मतलब यूरो, यूरो कप भी फुटबॉल से, तो आपके यार वहां पर आएंगे और लोगों को सब्र दिलाएंगे, मतलब सुब्रोतो सब्र दिलाएंगे और उनको बोलेंगे आप संतोष रखिएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से। अब क्या हो जाएगा, लास्ट में आकर के हम इस जो you know ये जो पैम्पलेट वहां पर चिपका हुआ है होर्डिंग, उसको हम क्या फाड़ देंगे, फाड़ देंगे। फाट मतलब क्या, फुटबॉल फट जाएगा ना, उसे हम फाड़ देंगे क्योंकि वो सही नहीं है। तो ये कहानी मैंने आपको समझाई। फुटबॉल मतलब ये जो पैम्पलेट है ये गलत चीज लिखी है, इसके लिए मतलब लोगों में रोब, मतलब काफी ज्यादा गुस्सा आ जाएगा, ठीक है, रोड्स आ जाएगा, फिर लोग डरने लगेंगे क्योंकि भारत के खिलाफ बात लिखी गई है।
अब आपके जो यार हैं वो आ जाएंगे तो लोगों को बताएंगे कि आप सब्र रखिएगा, सब कुछ अच्छा हो जाएगा और संतोष रखिएगा। तो यहाँ पर देखो मैंने थोड़ी सी कहानी बताई है ताकि आगे आपको प्रॉब्लम ना हो। अब आगे आपने देखा कि भारत का सबसे प्राचीनतम जो फुटबॉल है वो डूरंड है। एक चीज और देखिएगा, संतोष अभी बोला था ना, संतोष और रोवर्स, ये देखो तीन यहाँ पर क्लियर हो चुके हैं। तो ये तीनों जो है ना वो फुटबॉल से संबंधित है। किससे है? फुटबॉल से। लेकिन सबसे पुराना क्या है? ये डूरंड है, ठीक है। आगे बात ऐसे याद रख लो, देखो डूरंड जो है काफी, डूरंड रेखा भी है, तो ऐसे करके याद रख लो। रोवर्स कप किस खेल से संबंधित? लोगों ने क्या रॉब झाड़ना स्टार्ट कर दिया था, तो क्योंकि वो पैम्पलेट जो था वो लास्ट में फाड़ दिया था, तो फुटबॉल से संबंधित हो जाएगा। सी के नायडू का मतलब किससे संबंधित? देखो सी के, ऐसा लग रहा है ना क्रिकेट लिख रहा हो, सी के क्रिकेट क्रिकेट, तो ये हो जाएगा क्रिकेट। ऐसे हल्का हल्का याद रखना है, बाकी जो पढ़ने वाले होते हैं ना उनको ट्रिक की जरूरत नहीं पड़ता है। देखो डेविस, डेविस कप का जो संबंध है वो ये तो पता हो, देखो डेविस इश और ये हो जाएगा टेनिस इश, एक ही साउंड आ रही है ना दोनों में। लेकिन जो डेविस कप है ना ये लॉन टेनिस है, कौन सा है ये? ये लॉन टेनिस है। बेसिकली इसे आप याद रखना, टेनिस से ही काम नहीं चलेगा। डूरंड कप लोगों को डर लगने लगा था क्योंकि लास्ट में वो फाड़ दिया था, इसलिए ये हो जाएगा फुटबॉल से। आगे देखो यार हमारे आ गए थे ना, वहां पर यारों ने समझाया था। देखो फुटबॉल कितना जल्दी ही याद हो रहा है, बस थोड़ा सा मैंने आपको ट्रिक बता दिया। <clears throat> आगे देखिएगा प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? प्रिंस ऑफ वेल्स कप, एक बात बताइए, ये संबंधित है आपका गोल्फ से। एक बात बताइए, आपने देखा होगा ना ये जो गोल्फ खेल है ना ज्यादातर अंग्रेज लोग खोलते हैं ना, एक डंडी सी ले लेते हैं और वो ऐसे करके फेंक देते हैं बॉल को, तो गोल्फ है। तो अब आपने देखा गोल्फ जो वो प्रिंस लोग खेलते हैं, क्योंकि प्रिंस मतलब वही अंग्रेज लोग, तो ये हो जाएगा, ठीक है। और फुटबॉल मैंने बहुत सारे बताए थे, देखो या यूरो हो गया, सुब्रतो हो गया, डूरंड हो गया, है ना। तो और सी के नायडू ये हो जाएगा क्रिकेट से हो जाएगा। और जो हॉकी है वो क्या हो जाएगा, जैसे आपने देखा ना हॉकी के जो मेन है मेजर ध्यानचंद, तो काफी सारे क्वेश्चंस, अ, जो है आगा खां कप उसी से संबंधित है। बेटन कप, अब बेटन का मतलब क्या हो जाएगा, बैट। अब जो बैट जो होता है, बैट जो होता है वो कैसा होता है बताओ, हॉकी टाइप का ही तो हमारा बैट होता है, होता है कि नहीं होता? देखो बैट जो होता है वो हॉकी टाइप का होता है, तो ये हो जाएगा हॉकी से। क्या हो जाएगा, बेटन कप किससे संबंधित हो जाएगा, हॉकी से हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा आपको दिमाग रखना है। और सी के नायडू हो जाएगा क्रिकेट से, और डूरंड कप हो जाएगा फुटबॉल से। ये क्वेश्चन आया हुआ है। आगे देखो उबेर कप, मैंने देखो जैसे इसको पढ़ा ना तो मेरे दिमाग में आया जो बेड होता है ना वो क्या होता है कि ये थोड़ा सा उभरा हुआ रहता है, स्पंज वगैरह का क्या रहता है, बेड रहता है। उबेर कप जो होता है वो बेड कप, ठीक है। तो ये हो जाएगा बैडमिंटन से। और जो उबेर कप जो मिलता है ना वो फीमेल के लिए मिलता है। आगे हम बात करते हैं कि देखिएगा, हाँ एक और बात, चलो वो तो बाद में बता दूंगा। आगे देखो इजरा, इजरा कप जो है वो किससे संबंधित है? इजरा मतलब वो जरासा। अब आप देखिए आपने क्या किया, आपने एक जैसे एग्जाम क्वालिफाई किया और आपकी नौकरी लग गई, उसके बाद आप एक पार्टी सेलिब्रेट कर रहे हैं, आपका दोस्त वहां पर आया है, तो आप उससे क्या बोलेंगे, जरा सा पी लो भाई, है ना, जरा सा पी लो। तो ये हो जाएगा जरा मतलब हो जाएगा पी लो मतलब पोलो, क्या हो जाएगा, पोलो हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा रिलेट करना पड़ेगा तभी याद हो पाएंगे।
हॉकी हो जाएगा, आगा खां कप हो जाएगा, फुटबॉल डूरंड कप हो जाएगा, या फिर यारो हो जाएगा। आगे देखिएगा, कोनिका कप किस खेल से संबंधित है? कोनिका, अब थोड़ा थोड़ा देखो रिलेट तो करना पड़ेगा भाई, अगर नहीं करोगे तो मुझे लग रहा है थोड़ा डिफिकल्ट हो। देखो कोनिका ऐसा लग रहा है मोनिका नाम लिख रहा है, अब किसी लड़की का नाम मोनिका है तो वो बेड पर ही तो सोएगी, तो ये हो जाएगा बैडमिंटन। आगे देखो राइडर कप, अब एक देखो राइडर कप, ये बेसिकली आपको याद रखना है कि राइडर जो कप है ना वो गोल्फ से है, बाकर कप गोल्फ से, राइडर कप गोल्फ से, प्रिंसेस वाला गोल्फ से, क्रिकेट से सीके नायडू हो जाएगा, या फिर रणजी ट्रॉफी भी इसी में मिलती है। बैडमिंटन क्या हो जाएगा, अभी एक लड़की थी कोनिका, वो बेड पर सोती थी, या फिर उबेर, ये भी बैडमिंटन है, ठीक है। तो ये बेसिकली आपको याद ही रखना है। आगे देखो रणजी, रन मतलब क्या हो जाएगा कि देखो रन हम किस में लेते हैं बताओ, क्रिकेट में लेते हैं तो ये हो जाएगा क्रिकेट में, या फिर सीके नायडू ट्रॉफी हो जाएगा, ठीक है। फुटबॉल हो जाएगा डूरंड कप, ठीक है, और हॉकी हो जाएगा आगा खां हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी टेनिस स्पर्धा ग्रैंड स्लैम में सम्मिलित नहीं है? तो देखो भाई इटालियन जो ओपन है ना, ये इटालियन ओपन ग्रैंड स्लैम में नहीं है, क्योंकि देखो विंबलडन बिल्कुल है, ये घास के मैदान पर विंबलडन जो है टेनिस खेला जाता है, ठीक है। फ्रेंच ओपन और यूएस ओपन ये भी इसके ही संबंधित है, बट इनका थोड़ा सा अलग है। फ्रेंच ओपन जो है ना वो मिट्टी का कोर्ट होता है, यानी क्ले कोर्ट होता है जिस पर ये खेला जाता है, ठीक है। टेनिस होता है, टेनिस टूर्नामेंट ही होता है ये, ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट जिन्हें हम बोलते हैं। तो फ्रेंच ओपन जो होता है पूछा गया है, फ्रेंच ओपन किस टाइप के कोर्ट पर होता है, तो क्ले यानी मिट्टी टाइप का होता है ना। और US open, US open and Australian जो ओपन होता है वो हार्ड कोर्ट पर होता है, और विंबलडन घास के मैदान पर। तो ये आपको याद रखना है। भारत की सबसे पुरानी हॉकी टूर्नामेंट कौन सी है? सबसे पुरानी हॉकी टूर्नामेंट का नाम आपको बताना है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बेटन कप। क्या हो जाएगा? बेटन कप, ठीक है। अब आपको पता है ना हॉकी जो होती है कैसी होती है, बैट जैसी होती है, तो बेटन कप हो जाएगा। आगे देखिएगा, देखो आगा कप जो है वो होता तो हॉकी सही है, लेकिन सबसे पुरानी ट्रॉफी है तो वो बेटन कप है, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखो पुरुषों के लिए बैडमिंटन प्रतियोगिता कौन सी है, तो देखो पुरुषों मतलब थॉमस, तो थॉमस एल्वा एडिसन आपने देखा नाम सुना होगा, तो वो क्यों थे, मेल ही तो थे, तो पुरुषों से संबंधित जो बैडमिंटन है वो थॉमस है। क्या है? थॉमस। और जो ओबेर कप है ना, ये भी बैडमिंटन से, लेकिन ये लड़कियों के लिए, क्योंकि लड़कियाँ जो है मोनिका मतलब किस पे सो रही थी, बेड पर, तो बेड, ठीक है। तो मतलब बेसिकली ये सारी चीजें आपको थोड़ी थोड़ी याद होना चाहिए। जो डेविस कप है वो क्या हो जाएगा, डेविश, तो होता तो ये टेनिस है लेकिन ये लॉन टेनिस से संबंधित है। और देखो डूरंड कप आप सबको पता होगा फट गई थी, मतलब जो, जो पैम्पलेट छापी थी होर्डिंग, वो क्या हमने फाड़ दी थी, क्यों डर लग रहा था, तो फुटबॉल से संबंधित हो जाएगा। इंदिरा गांधी स्वर्ण कप संबंधित किससे है? ये क्वेश्चन नेवी एमआर में आया था, अंतरराष्ट्रीय हॉकी प्रतियोगिता इंदिरा गांधी स्वर्ण कप किससे संबंधित है, तो पता चल गया। आगे देखो राधा मोहन, राधा जो है ना, राधा मैया, वो मोहन को क्या बोल रही है कि आप पानी पी लीजिए, तो पी लो, मतलब ये हो जाएगा पी लो।
निम्नलिखित में से कौन सा अंतरराष्ट्रीय टेनिस खेल प्रतियोगिता घास के मैदान पर खेला जाता है? सर मैंने अभी अभी बताया था घास के मैदान पर विंबलडन। अब एक बात बताइए, एक तो घास है, अब घास में यदि आप खेलोगे ना तो बहुत सारा आपको ताकत लगाना पड़ेगा, बल लगाना पड़ेगा घास के मैदान में, क्योंकि मतलब प्रॉब्लम्स आएगा ना, और एक तो बिल्कुल सपाट है तो उसमें अच्छा लगेगा। जो अभी बोला था फ्रेंच ओपन जो है वो किसमें खेला जाता है? ये क्ले यानी मिट्टी में खेला जाता है फ्रेंच, ठीक है। और US open and Australia open ये आपका क्या है, ये ये आपका हो जाएगा। आगे देखिए एक क्वेश्चन है हमारा कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाली टेस्ट मैच की श्रृंखला को क्या बोलते हैं? तो ये देखो एसेज है, और एक और बात जो एसेज है ना, एसेज ये क्रिकेट में दिया जाता है, एसेज एक कप भी है जो क्रिकेट में दिया जाता है, क्योंकि क्रिकेट के खिलाड़ी आपने देखा होगा देशों विदेशों में क्या करते हैं, ऐस करते हैं, क्योंकि पैसे की कमी नहीं है, देश विदेशों में जाते हैं वो खेलने के लिए, तो ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली आपको याद करना है। आगे देखो Sultan Azlan Shah hockey tournament का आयोजन कौन सा देश करता है? ऐसा कौन सा देश करता है? तो ये हो जाएगा मलेशिया करता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, हाँ ये वाले क्वेश्चंस काफी बेस्ट क्वेश्चन मानता हूं मैं इनको, क्योंकि इनमें हमें कुछ मिलता है सीखने को। देखो उबेर कप, ओबरा लड़की सो रही थी ना मोनिका, तो उबेर कप मतलब बेड पर सोती थी, तो ये बैडमिंटन हो जाएगा, मतलब बोल रहा है कौन सा सही नहीं है। तो एक बात बताऊं मैं साहब आपको, इसमें जो सही नहीं है वो कौन सा नहीं है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ये देखो सुधीर मन जो कप है ना वो शतरंज, ये गलत बात है, क्योंकि सुधीर मन जो कप है वो बैडमिंटन से है, किससे है? बैडमिंटन से है, तो ये तो गलत है। जबकि अजलान शाह कप ये हॉकी बिल्कुल सही है। होपमैन टेनिस, देखो बच्चों जो ये टेनिस वाला है ना मेरे दोस्तों, ये जो है ये पूछा गया था आपका नेवी एमआर या एसएसआर में पूछा गया था कि होपमैन कप किससे संबंधित है, टेनिस से है, ठीक है। ऐसे याद रखो, मैंने तो ऐसे समझा कि हम क्लास में पढ़ रहे हैं, अब क्या हो जाएगा कि जो बैल है वो बजेगी, मतलब टन टन करती है बैल, तो हमको उम्मीद रखनी चाहिए कि भाई बैल जरूर बजेगी। देखो आप अपने माइंड में कुछ भी सोच लो वो चलेगा। आगे देखो सब्र करना पड़ेगा, थोड़ा सब्र रखो, संतोष रखो, क्यों? क्योंकि वो फटेगा, मतलब पोस्टर जो था गलत पाकिस्तान का वो फटेगा, फुटबॉल हो जाएगा। और सी के नायडू या फिर रणजी ट्रॉफी क्रिकेट से हो जाएगा। और बैडमिंटन के दो, दो बताए थे ना मैं आपको, बैड मतलब उबेर और एक और था मोनिका वाला, बस ऐसे याद रखो, याद आ जाएगा, आप चिंता मत करिएगा। आगे देखो आगा खां का आपको सबको पता होगा कि जो आगा खां कप किससे संबंधित है, बताओ जल्दी से। बिल्कुल ये देखो आगा खां जो है ना वो हॉकी से संबंधित है यार, तो बिल्कुल यहाँ तो हॉकी आना चाहिए था। उबेर कप किससे संबंधित है बताओ जल्दी से। ये फ्रेंड्स देखो वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन मैं आपको सबको याद कर पा रहा हूँ, ऑप्शन तक यहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ इसीलिए। देखो आगा खां कप किससे संबंधित है बताओ जल्दी से, ये तो हॉकी से था, मेजर ध्यानचंद वाला। उबेर कप ये तो मतलब बैडमिंटन से था, उबरा हुआ थोड़ा रहता है, डर लगता था, क्यों डरेगा तो मतलब फाड़ेंगे उसे हम, ये फुटबॉल से हो जाएगा। तो इसमें करेक्ट वाला है वो राइडर कप ना, राइडर कप जो है ना वो तो गोल्फ से संबंधित है, तो ये हो जाएगा आपका बैडमिंटन, ये तो गलत बात है ना। तो इस तरह से सारे क्वेश्चंस हमारे समझ, देखो आगा खां क्या हो जाएगा हॉकी, उबरे मतलब बैडमिंटन, डूरंड मतलब क्या हो जाएगा फुटबॉल, और राइडर हो जाएगा गोल्फ का।
आगे देखिए, देखो आपको मैच करना है, रणजी ट्रॉफी रन लेते हैं कि इसमें क्रिकेट में तो क्रिकेट हो जाएगा, संतोष रखना है जरूर फटेगा वो तो फुटबॉल हो जाएगा। आगा कप किससे हो जाएगा बताओ, ये हो जाएगा आपका हॉकी से संबंधित, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या है, सिंपली आपको क्या करना है, वो आपको सही वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही कर देना। आगे हम बात कर लेते हैं, आगे ये क्वेश्चन है कि देखो Australia open lawn tennis tournament से स्टार्ट कर तीन बड़े लॉन टेनिस टूर्नामेंट का नाम आपको यहाँ पर क्रम से बताना है, कौन कौन से है वो देखिए। एक तो फ्रेंच ओपन है, फ्रेंच ओपन आपको मैंने बता दिया था, क्ले मतलब मिट्टी के टाइप, मिट्टी के कोर्ट पर होता है। विम्बलडन क्या हो जाएगा, ये घास के मैदान पर, और यूएस ओपन ये हो जाएगा आपका हार्ड कोर्ट पर हो जाएगा। बेसिकली बी इसका सही जवाब हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस कप का संबंध लॉन टेनिस से है? मैंने अभी बोला था आपको लॉन टेनिस मतलब डेविस जो कप है वो लॉन टेनिस है। देखो डेविस टेनिस है तो टेनिस, लेकिन ये डेविस कप जो वो लॉन टेनिस से है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये देखो सुब्रतो मतलब क्या हो जाएगा फुटबॉल, तो ये आपको याद रखना है। संतोष ट्रॉफी किससे है बताओ, संतोष रखना पड़ेगा जरूर फटेगा, तो ये हो जाएगा फुटबॉल से संबंधित। आगे देखो बर्धमान ट्रॉफी, आपको पता है ना जब जो एक वेट लिफ्टर होता है, वेट उठाने वाला, वो कभी ये क्या बोलता है, जैसे आपने देखा इसमें आपको 40 केजी आपने वेट लगा लिया इसमें, तो आप क्या बोलोगे भाई ये 40 नहीं थोड़ा 50 करो 60 करो, मतलब वर्धमान मतलब वृद्धि करेगा उसमें। तो आपको पता है ना वेट लिफ्टर जो होते हैं वृद्धि करते रहते हैं, तो सी वाला एकदम सही हो जाएगा। आगे देखिएगा रंगा स्वामी, एक बात और, रंगा रंग हम किस पर लगाते हैं, हो, होली पर, तो होली देखो हॉकी, ये हो जाएगा आपका एकदम सही जवाब, ठीक है। गोल्फ जो आपको सबको पता हुआ, जो राइडर कप है ना, राइडर कप है, बाकर कप है, वो गोल्फ से संबंधित है। और फुटबॉल क्या हो जाएगा, फुटबॉल मैंने बताया था आपको, मतलब एक होर्डिंग वाला सुब्रतो कप जो संतोष ट्रॉफी है वो है। आगे बात करते हैं कि स्टानले कप किससे संबंधित है, कौन सा है, ये हो जाएगा स्टानले जो कप है वो कौन से संबंधित है, आइस जो हॉकी ना वो आइस हॉकी से संबंधित है। आपको पता होगा ना आइस जहां पर होती है वहां पर हम स्टंट करने का मन करता है। आगे देखो इंडियन ग्रीन संबंधित है। एक बात बताओ, इंडिया वाले लोग ना हर किसी को क्या चैलेंज दे देते हैं, तो वो चैलेंजर होते हैं, इसलिए चैलेंजर ट्रॉफी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित नहीं है? एक बात बताएं साहब, देखो राइडर, राइडर जो कप है वो गोल्फ से संबंधित, जबकि रणजी रन लेते हैं क्रिकेट में, देवधर ट्रॉफी ये सबको पता होगा, ऐश करते हैं क्रिकेट वाले, बिल्कुल सही है, लेकिन जो राइडर कप है वो गोल्फ से संबंधित है, इसलिए बेसिकली इसका आंसर ये हो जाएगा। आगे बात करते हैं होलकर ट्रॉफी। एक बात बताओ, होल किसमें करते हैं, मतलब छेद किसमें करते हैं बताओ। देखो जब आपने देखा होगा किसी भी पुल को जब वो बनाते हैं ना, ब्रिज को जब हम बनाते हैं तो उसमें काफी सारे होल करने पड़ते हैं ताकि उसमें से वाटर ऊपर से निकल जाए, तो ये हो जाएगा ब्रिज इसका करेक्ट आंसर। आगे बात करते हैं निम्नलिखित निम्न ग्रैंड स्लैम टाइटलों में किसको रोलैंड गैरोस टाइटल भी you know कहा जाता है, तो वो कौन सा है आपका, ये हो जाएगा फ्रेंच ओपन, जो कि क्ले यानी मिट्टी के कोर्ट पर होता है। विंबलडन होता है घास के पर, और ऑस्ट्रेलिया और यूएसए ये होता है आपका हार्ड कोर्ट पर। नेहरू ट्रॉफी, देखो दोस्तों इस नेहरू ट्रॉफी का मैंने सर्च किया लेकिन क्लियर नहीं हो पाया, तो आप मुझे इसका कंफर्मेशन आंसर बता दीजिएगा। बेसिकली मुझे तो इसका फुटबॉल आंसर लगता है, लेकिन आप एक बार इसे चेक करके कंफ्यूजन दूर कर दीजिए, है ना।
आगे देखो, ओलंपिक खेलों में किस खेल के लिए बैल बाकर कप जो है दिया जाता है? तो देखिए मैं आपको एक चीज बताऊं, ये जो बाकर, ये तो बैल बारकर, लेकिन एक होता है बाकर, बाकर कप जो होता है वो गोल्फ में दिया जाता है ना, और एक होता है बैल बारकर कप। तो बैल, एक बात बताइए, बैल बारकर मतलब कोई बकबक ना करे इसलिए क्या करते हैं, मुक्केबाजों को देते हैं ना, मुक्केबाजों के मुंह में क्या लगा देते हैं ना वो, तो वही हो जाएगा। आगा खां कप आपको पता है ना, मेजर ध्यानचंद की होगी, आग लगा देती थी, तो ये हो जाएगा आगा खां। और क्रिकेट हो जाएगा सीके नायडू, या फिर एशेज हो जाएगा, या फिर हम बात करते हैं रणजी ट्रॉफी हो जाएगा, ठीक है। एंड फुटबॉल तो संबंध आपको बहुत पता होगा, सुब्रतो जो कप है, संतोष ट्रॉफी है, तो ये सब क्या है, और डूरंड कप है वो फुटबॉल से संबंधित है। दोस्तों ये इसका आंसर की है, बाकी मैं आपको इसका पीडीएफ भी बहुत जल्दी प्रोवाइड कर दूंगा। दोस्तों अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, वीडियो का लाइक जरूर कर दीजिएगा, लाइक एंड शेयर आप जरूर करेगा। और GK MAATER video playlist special आपके एग्जाम के लिए उसमें बेस्ट मैंने बता रखा है, तो उन सभी वीडियोस का आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट अच्छे से टॉपिक के साथ, तब तक धन्यवाद।